आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे 22 जुलाई से जो एग्ज़ाम शुरू हुए हैं आपके, उनके RESULT की फर्स्ट UPDATE आपको कब देखने को मिलेगी। तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है उन सभी स्टूडेंट के लिए जो कि ये एग्ज़ाम 22 जुलाई से जो हो रहे हैं उनको दे रहे हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि इग्नू से रिलेटेड सभी तरीके की जानकारी आपको मेरे चैनल पर मिलती है। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं और आप जानते हैं कि जून 2022 के जो एग्ज़ाम है वो 22 जुलाई से शुरू हो रहे हैं। उसके बाद जब थ्योरी एग्ज़ाम होते हैं तो उसके बाद फिर RESULT कब आएगा उसके ऊपर भी जानना ज़रूरी होता है। ये एग्ज़ाम जून में होने थे, यानी कि 1 जून से लेकर 30 जून, जो कि नॉर्मल आपका एग्ज़ाम का टाइमिंग होती है, एग्ज़ाम का पीरियड होता है, लेकिन इसको आगे बढ़ाकर इस समय 22 जुलाई को एग्ज़ाम लिए जा रहे हैं। 22 जुलाई से लेकर सितंबर तक आ-, आपके एग्ज़ाम चलने वाले हैं। उसके बाद RESULT आना आपका बहुत ज़रूरी है, खासकर उन स्टूडेंट के लिए जो कि फाइनल ईयर कर रहे हैं, क्योंकि फाइनल ईयर जब आपका हो जाता है उसके बाद आपको या तो हायर एजुकेशन के लिए नई जगह एडमिशन लेना होता है, या फिर आपको कहीं पर अगर आप नौकरी करना चाहते हैं, कोई एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आपके हाथ में कम से कम आपकी प्रोविजनल सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, फाइनल मार्कशीट होनी चाहिए। वो आपको तभी मिलती है जब आपका कोर्स कंप्लीट होता है, आपके सभी सब्जेक्ट का RESULT आ जाता है। तो हम बात करेंगे कि आपका ये जो 22 जुलाई से एग्ज़ाम हो रहा है उनका RESULT कब आएगा। तो आप अगर हम पिछले 3 साल 4 साल पहले जो प्रक्रिया होती थी उसके हिसाब से देखें तो जिस दिन आपका RESULT ख़त्म, जिस दिन आपके EXAMS ख़त्म होते हैं, थ्योरी एग्ज़ाम ख़त्म होते हैं, उसके 40 से 45 दिन के अंदर आपका RESULT की पहली UPDATE देखने को मिल जाती थी। ये था कोरोना का जो पीरियड है उससे पहले जिस तरीके से इग्नू प्रोसीजर को फॉलो करता था। लेकिन अब क्या है, जब से कोरोना आया है उसकी वजह से अब आपका जो एग्ज़ाम का RESULT है वो इसी बीच में आ जाता है जब आपके एग्ज़ाम चल रहे होते हैं। जैसा कि पिछली बार भी हुआ था कि आपके एग्ज़ाम चल ही रहे थे, आपके एग्ज़ाम ख़त्म नहीं हुए थे, अभी आपके 50% एग्ज़ाम ही हुए होंगे, लेकिन आपके RESULT की UPDATE आना शुरू हो गई थी। इस बार भी कुछ ऐसा ही होगा। 22 जुलाई से एग्ज़ाम आपके, जैसा कि मैंने बताया कि शुरू हैं, और आपके 10 अगस्त के बाद आपका कभी भी RESULT की UPDATE देखने को आपको मिल सकती है। उसके बाद जैसा कि होता ही है कि हर 3 दिन 4 दिन में आपको एक RESULT की UPDATE देखने को मिलती है, लेकिन 10 अगस्त के बाद आपको अपने 22 जुलाई के वाले जो एग्ज़ाम हैं उनके RESULT की पहली UPDATE देखने को मिल जाएगी। काफ़ी सारे स्टूडेंट होंगे जिनके अभी तक जब आपके RESULT की पहली UPDATE आएगी उस समय तक उनके सभी सब्जेक्ट के एग्ज़ाम ख़त्म भी नहीं हुए होंगे, लेकिन आपके RESULT की UPDATE इस तरीके से ही अब आ रही है कोरोना लॉकडाउन, कोरोना लॉकडाउन के बाद कि आपके जब एग्ज़ाम चल रहे होते हैं उसके 10 दिन 15 दिन के बाद उन स्टूडेंट का RESULT आना शुरू हो जाता है जिन्होंने शुरुआत में 22 जुलाई 23 जुलाई पहले 2 दिन में आपके पेपर दिए हों। उस तरीके से आपकी अपडेट्स अपडेट होना शुरू हो जाती है, RESULT की UPDATE होना शुरू हो जाती है, ताकि जल्दी से जल्दी जितनी जल्दी हो सके स्टूडेंट्स को उनका RESULT मिल जा, मिल पाए और उसके बाद फिर उनको जो फाइनल मार्कशीट मिलती है वो मिल जाए और उसके साथ ही फिर उनको जो आगे की प्रक्रिया करनी है, चाहे कहीं और एडमिशन लेना है या कहीं नौकरी करनी है, उस हिसाब से वो कर पाएँ। तो आपका जो 22 जुलाई वाले एग्ज़ाम है, 10 जुलाई के बाद, 10 अगस्त के बाद आपकी पहली अपडेट आएगी, उसके बाद दो दिन, तीन दिन के बाद नेक्स्ट अपडेट आएगी और उसके बाद फिर ये प्रक्रिया चालू रहेगी कम से कम मान के चलिए दो महीने तक। यानी कि उसके बाद एक बार आपकी 10 अगस्त को मान लीजिए पहली अपडेट आ गई, तो उसके बाद फिर आपकी पूरे अगस्त में अपडेट्स आएंगी RESULT की, पूरे सितंबर में भी RESULT की अपडेट आएंगी और अक्टूबर में भी आपके RESULT की अपडेट्स आएंगी। तो इसलिए आपकी अगस्त, 10 अगस्त के बाद आपको RESULT की पहली अपडेट देखने को मिलेगी और उसके बाद फिर RESULT की अपडेट्स लगातार आती रहेंगी। तो आज की वीडियो में हमने बात की आप 22 जुलाई से जो एग्ज़ाम हो रहा है उनके RESULT की पहली अपडेट आपको देखने को कब मिलेगी। तो आज की वीडियो में अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए। इस वीडियो में इतना ही।